संघर्स में जीवन का उपसंघार वह नियम रूप से हर्ष में होता है संघर्स करोगे तो हर्ष होगा संघर्स को ही गिसना पड़ता है दीरे दीरे वहीं से हर्ष निकलता है आप पढ़ाई के लिए कहीं बैठे हैं आप बैवसाई के लिए कहीं बैठे हैं आप किसी और प्रकार की बिचित प्रकार की साधना के लिए कहीं बैठे हैं और संगर्ष को देख करके भाग जाते हैं यह जो वाटसब पे देखने वाले हीरो, हीरोईन होते हैं बड़े-बड़े फिल्म स्टार्स होते हैं जिनको जो बनने के आपकी चाहत होती है आप इनके ब्यक्तिका तो निजी जीवन को भी देखिएगा इतना संगर्स में जीवन होता है इन लोगों का कि बारा-बारा आठ-ठ गंटे तक संप्लिमेंट्स खाते हुए और दुनिया भर की चीजों का बक्षान करते हुए जिम में बैठे रहते हैं आप एंड डाउन, आप एंड डाउन, आप एंड डाउन करते रहते हैं क्यों? बाडी सही दिखना चाहिए दिखेगा नहीं तो बिखेगा कैसे और पांच मेंट की उनकी चहरे की मुस्कुराहट या थोड़ा सा फोकस दिखता है और आपकी भावना बनती है कि अरे इसका तो बहुत तेजपुन है जब पाप करने वाले लोगों को भी अपने पाप की विवस्था बनाने के लिए दिन भर संघर्स करने पड़ते हैं उनके डाइटिशन रहते हैं, नूट्रिशन रहते हैं उनके जिम ट्रेनर्स रहते हैं उनके साथ रहने वाले दुनिया भर के लोग रहते हैं बारा बारा आठाट लोगों के बीच में भसा हुआ बक्ती थोड़ी देर के लिए हीरो दिखाई देता है लेकिन संघर्स वो भी करता है संघर्स में जीवन का उपसंघर हर्ष में होता है बेटा कितना मालों कोई एक्टिंग भी करते हैं तो ट्रेनिंग स्कूल होते हैं इंस्ट्यूट होते हैं पूना में बहंबे में वहां पिचा कर कि ट्रेनिंग लेनी पड़ती है बार-बार रिजेक्शन होता है बार-बार उसके पेपर्स होते हैं फिर जाकर कि वो फिल्मी कैरियर में सामने आकर कि दिखाई देते जिसको आप आइडियल समझते हैं ये बात अलग है कि वो जब सब चीज में एक्सपर्ट हो जाते हैं तो फिर वो आपको सिर्फ बिगाडने का काम करते हैं जब उनकी एक्टिम्कूल सही हो जाती है तब वो कबीर खान जैसे मूबी निकालते हैं जिसमें सिर्फ दारू, सिगरिट और महिला के अलाबा किसी बात के लिए इंस्पायर नहीं किया जाता आप उनको देखते हैं और अपना गड़ बिगाड़ते हैं ये तो गलत बात लेकिन यहां तो करतिकार धर्ती माटी से कहती है बेटा, संगर्ष में जीवन का उपसंगार नियम रूप से हर्ष में होता है इसमें वो जो कहानी मुझे याद आती है आप लोग ने हो सकता है, पहले सुनी भी हो कि एक किसान था और जब भी वो खेत में गेहूं बोता उसी समय बारिश आ जाती उसी समय आंधियां चलने लगती उसी समय कई बार सूखा पड़ जाता हर बार किसान की मेहनत में प्रकती पानी फेर देती हर बार प्रकती का ऐसा रौत रुदू दिखाई देता कि उसकी फसल खराब हो जाती आज तो आप लोग भगवान से संबाद करने की बात नहीं कर पाते लेकिन उस समय उस किसान की भगवान से बात होती थी तो कि रूपक है उधारन के माध्यम से बात समझाए जाती है तो रूपक में सब बोलते है किसान बोलते हैं ग्यों बोलता है मिट्टी बोलती है धर्ती बोलता है कुम्म बोलता है अगनी बोलती है जब आप कुछ story और novel पढ़ते हैं तो उसमें हर वेक्ती को बोलने की छमता आजाती है तो वहाँ पर वो किसान भगवां के पास जाकर के कहता है इतनी महनत करता हूँ और आप सब बरबाद कर देते हूँ आपको इतना भी बिवेक नहीं है कि किसानों ने धर्ती पर इतनी महनत करके और फसल वो ही है कि कब पानी बरसाना है कब धूप निकालना है कब हवा चलानी है कब शांत रहना है कब ठंडक पैदा करनी है कुछ पता ही नहीं है जब मर्जी आए जो कर दिया पास साल से देख रहे हैं पूरी फसल बरबाद होती है इससे अच्छा तो मैं आपकी जगा होता तो सही काम कर लेता भगवान परसन हो गया है मुस्करा करके बोलते हैं अच्छा काम करते हैं अगली बार तुम्हारी मर्जी से परकती बदलेगी तुम जब चाहोगे दूप निकलेगी तुम जब चाहोगे बारिश तुम जब चाहोगे ठंड़ तुम जब चाहोगे दिन तुम जब चाहोगे रात सब तुम्हारी मर्जी से होगा पांस साल का कोटा जो तुमने खराब किया है तुम पूरा कर देना अगली बार सब किस चीज तुम्हारे हाथ में किसान बोलता है पक्का हाँ तो फिर ठीक है अगला मुसी जन आया भगवान ने कह दिया आज से सारी प्रकदी तुम्हारे हाथ में किसान ने कहा बादल माई के गर्मी में बोला बादल चाहिए क्यों? क्योंकि सूखी मिट्टी खोदेंगे तो बहुत भानत लगती है थोडा सा पानी डलेगा मिट्टी थोड़ी गीली होगी महनत कम लगी कि खुदी जाएगा उसने माई की महेने मिखा बादल पानी बादल बरस के उसने हल चलाया मिट्टी खुद गई कम मेहनत में सारा काम उसने कहा सुखा सुखा होने धूप दिखने लगी उसने बीज डाला खेत को बराबर लेंड कर दिया फिर उसने कहा पानी फिर साथ दिन बाद पानी गिरा फिर वो साथ दिन बाद कहता है धूप तो धूप निकल आई किसान सोचता है क्या अदबुत है जब जैसी चाहता हूँ वैसा सब मिलता चला जाता है आपके घरों में भी आपके बच्चों की साथ यही वेवस्ता है बच्चे जो जब चाहते है सब मिलता चला जाता है मां एंड्राइड दे दिया मा कपड़े दे दिया मा चाबी दे दिया मा गाड़ी दे दिया आपकी बच्चे ने जो मांगा आपने वो अपने बच्चे को दे दिया संगर्स कोई चीजी नहीं है तोड़ा भी करने की बात करो तो बच्चे आंसू बहाते हैं एमोसिनली ब्लैक्मेल करते हैं फिर मावलतियारे ले लो चलता है दे दिया अब वो किसान ने जब धूब गर्मी बारिश ठंड़क पानी राद दिन सब अपनी मरजी का कराया और फसल ऐसी लहला हाने लगी मीलो दूर तक बिल्कुल पीली पीली पकी पकी अच्छी बड़ी बड़ी फसल और किसान देख करके खुस होता है और कहते है भगवान को बताऊंगा कि देखो बैवस्ता इसको कहते हैं इस तरीके से सच्टी पर विकास होता है तुम प्रभू हो करके नहीं समझ पहें कटने का टाइम आया फसल को देख करके किसान इतना खुस था कटने का माया और जब कटाई के वक्त देखता है किसान कि पसल बड़ी है पीली है घनी है अच्छी फली है लेकिन उसमें दाना नहीं है फिर माथा पकड़ता है फिर भगवां के पास जाकर के बोलता है ये क्या नो टंकी है क्या नो टंकी है भगवां बोलती है क्या बोले सब कुछ है उसमें दाना नहीं है जिसके लिए फसल करी थी तब प्रभु कहते हैं वो दाना अनकूलता में पैदा नहीं होता संघर्सों में पैदा होता है फसल तो कभी भी किसी भी परसितियों में खड़ी हो सकती है पुत्र की उत्पत्ति, संसार की उत्पत्ति, धन की उत्पत्ति, बैबस्ताओं की उत्पत्ति तो किसी भी परसितियों में हो सकती है बंदू लेकिन उसके अंदर जो भाव होना चाहिए, वो जो दाने में बजंदारी होने चाहिए, वो बजंदारी तो संगर्स में ही पैदा होती है और बच्चे को हम संगर्स देने के पक्ष में नहीं है क्योंकि जो दुख हमने भूग लिया आपने तो संकल बगर लिया है कि अपने बच्चे को भूगने नहीं देंगे